मैं आपको बता दू कि T20 वर्ल कप एकदम नस्दीक आही गया है और इस टूर्णमेंट के शुरू होने से पहले बहुत कुछ हो चुका है जो टूर्णमेंट बंगदेश में होने वाला था अब UAE में खेला जाएगा पार्टिसिपेटिंग कंट्रेस अपनी स्कॉर्ड बे अ परशार जामें टूर्णमेंट के शुरू होने से पहले 10 वामप मैचेस होंगे जो 28 सप्टेमबर से 1 अक्टोबर तक चलेंगे हाँ आम निशा माकर आज के वीडियो में हम डिस्कुस करेंगे कि T20 वर्ल कप और इंडिया के फिक्शर्स कब और कहां खेले जाएंगे इन वि न्यूजिलेंड पाकिस्तान और श्रीलंका ग्रुप B में होंगे साउथ अप्रिका इंगलेंड वेस्ट इंडीज बंगलदेश और स्कॉटलेंड दोनों ग्रुप के सारे टीम्स को दुबई और शार्जा दोनों स्टेडियम्स में खेलने का मौका मिलेगा टूर्णमेंट का ओपनिंग फिक्षर शार्जा में ओफिशल वोस्त बांगलादेश और स्कॉटलेंड की बीच खेला जाएगा इंडिया की बात करें तो इंडिया टोटल चार मैचेस खेलेगी अब वो मैचेस किस टीम के खिलाब कब और कहा शेडियूल है चलिए देखते हैं लेकिन उसस की बीच का highly anticipated clash दुबे में 6 October को दुपैर दो बजी होने वाला है यानि कि संडी को इंडिया टाइम के एकॉर्डिंग साड़े तीन बजे यह मैच फुल-on high-octane होने वाला है इंडिया का अगला मैच स्री लंका के खिलाब दुबे में 9 October साम 6 बजे खिला जाएगा दोनों इसके competitive spirit के साथ यह मैच काफी intense होने वाला है जब Asia Cup में यह टीम्स फाइनल में आमने सामने आई थी तब स्वी लंका का डॉमिनेंस काफी जादा साफ नजर आया था इस T20 World Cup में कौन सी टीम का पगड़ा भारी होगा यह तो 9 October को पता चल जाएगा इंडिया का final group stage match defending champions Australia के खिलाब शार्जा में 13 October को कम 6 बजे होगा यह मैच इंडिया के tournament progression के लिए काफी जादा प्रूशेग हो सकता है अब अगर इंडिया group stages के बाद semi-finals तक पहुचती है तो वह semi-final 1 दुबई में 17 October को खेलते हुए नजर आईगी 18 October को शार्जा में 2nd semi-final होगा In case of rain, semi-finals और final के लिए ICC ने reserve days भी रखे है तूर्णमेंट का final match दुबई में 20 October को होगा तो तयार हो जाएए मेरे wicket fans यह treatment tour का full on excitement से भरा होने वाला है जहां बड़े hits, stunning wickets और edge of your seat moments मिलेंगे इन 23 matches और इंडिया की matches में आप किस match के लिए सबसे ज़्यादा excited है यह हमें comment section में ज़रूर बताईए आज के लिए बस इतना ही हम फिर मिलेंगे women's quick zone presence या outside view में